उन्नीस हों गई और बैज के आई प्रियेस अफसर डॉक्टर अतुल वर्मा ने इमाचल प्रदेश के नए टीजी पी लिएक कोने के बाद शिमला पुलिस मुख्यालय में पदभार संभाल लिया है इसके बाद मीडिया से बात चीत में डॉक्टर अतुल वर्मा ने कहा कि नई जिम्मेदारी उनके लिए अवसर और चुनोती दोनों इमाचल प्रदेश पुलिस देश में बेस्ट परफॉर्मिंग है वहीं प्रदेश में बढ़ते नशे के व्यापार और लगातार बढ़ रहे साइबर क्राइम के मामलों पर नकेल कसना उनकी प्राथ मिक्ता रहेगी ना चाहूंगा एक तो बेला चीज डेटा दूसरा चीज कि क्या ये ड्रग से किसी और चीज से रिलेटेड है कि नी मेंटल हैंथ इंपोर्टेंट इशू है मैं खुद हैसा दॉक्टर काम किया हूँ और उसको शाइद इंडिया में उतना सीरेसली नहीं लिया जाता है स्टिक्मा भी है बट ये विश्व ज्यादा है इल्थ केर से रियेटेड है अभी आपने ने राज अबट पर बारें के बारें किस पर आप दावाद के रहेगा बर ट्रग्स के बाद मुझे लगता है कि साइवर क्राइम पर हमें कि फॉर्चुनेटली हमारे हाँ और नाइजड गैंग और और नाइजड ग्राइम नहीं है या नहीं के बराबर है तो साइवर क्राइम में रहेगा जाहतर ये क्राइम जो है विक्टिम हमारे हाँ है क्राइम करने वाले बाहर से है संख्या बहुत ज्यादा है अप्रॉक्सिमेटली साथ हजार कंप्लेंट आ रहे हैं साल में इसमें से कोई 20-22 हजार को हम जो नंबर जो है सेंटली गवर्मेंट वाला उसके माध्यम से हम उसको यूज कर रहे हैं क्या तो और बाकी फिर हम कुछ केस रहे हैं तो उसमें ध्यान देना जरूरी है और संख्याब हो जादा है लोगों के काफी लॉस हो रहा है इवाज अपको बता ही दिया हूँ अपको बता ही दिया हूँ तब डिमांट रहेगा तो सप्लाई कहीं कहीं से आ जाएगा हर जगा पुलिस मौजुद तो होनी सकती है मुझे अक्रिक तो नहीं मालू है लेकिन हजार किलोमेटर से काफी ज्यादा ही बॉर्डर हो और यह इंटरनाशनल बॉर्डर तो है कि हर जगा भी एस एफ ए आई टीपी होगी लोगों का आना जाना खेत हैं खेत का एक पार्ट इधर एक पार्ट उदार है तो यह तीनों सबागा चुनाओ चल रहा है कि सब्सक्राइगी राजपरती का जोगा भी है तो क्या सुरुष सब्सक्रा कि एक जाम की गए है महामधिव राष्टरपती माडम का पहले भी प्रोग्राम गवा है और उसी लाइन्स पे पुरी वैवस्था हो गई है और पहले की तरह इस वाली सुझारू भीप से हमारे स्पीज और अन्य ओफिसर्ज जो लगे में हैं तो कि एक जाम की वह जो पराव तो खशान होते हैं कि पुरे प्रिकत बिगादी यहां एगादा है यह डिसिजिन सिक्यूर्टी असेस्मेंट और इसमें गए अजेंसी इंवाल्ड सेंटर के भी स्टेट के वे उसके बादी लिया गएता है मैं तो हिमाचल को सबसे सुरक्षित स्टेट ही मानता हूं और महिलाओं के लिए भी जो भी इंसिदेंट्स हुए है उसको strongly investigate किया जाए और सजादिलाने का फुल प्रयास किया जाएगा मैं छोटा सा चीज बोलूँगा शायद तूरे देश में आप ध्यान दीजेगा कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जो बसे हैं घर से निगल के माल रोड लड़कियां क्लास 6, क्लास 7 की शिमला में जाती हैं आप दूसरा कोई प्रदेश बता दे जहां सेफली पब्लिक ट्रांसपोर्ट से लड़किया जा सकती हैं तिस इस अ मैटर ऑफ प्राइट क्लास प्रदेश के जिस करण प्रदेश की प्रदेश में सबसे अच्छी है जिसको आप रिजल्ट आउटकम से देख सकते हैं सबसे पीसफूल और सबसे पाकी भी परविटेज में और नशनल लेवल पे जहां जहां असेस्मेंट की जाती है इस्टेट्स की परफॉमेंस वहां ज्यादा तर नंबर एक, नंबर दो या नंबर दीन पर ही माचल में हर एक अलग-अलग क्राइम के शेत्र में मना जाता है उसी ट्रदिशन को आगे बढ़ाना और जो नए इमर्जिंग क्राइम से उस पर जाला फोकस किना पहले शांति प्रदिशमाना जाता है माचल लेकिन हाल जी के अपना हुई है लग्कियों पर खासकर गडार से गुला हो रहा है या इस तरीकें की अपनाए बढ़ी है तो तो अभी बढ़ी चुना थी गए स्ट्रे इंटर पर्सनल इंसिदेंट जो हुआ है वो उमीद करते हैं कि मैं रिव्यू करूं और उसमें अच्छा से इच्छा इंवेस्टिजेशन हो ताकि सगा उसमें अच्छा नसा जो है सबसे बढ़े नांपकी बढ़े परदेश में यूवा जो अनसे ख़शा रहा है इसके लिए क्या योजना है क्या जालूकता आप यहां चलाए जाए जाएंगे परदेश में आकी निमसे कि उपर उप्ताम लगाए जाए सब्सक्तिए ने यहां इंप्लिमेंट करने का कोशिश हरेगा हमारा फोकस डिमांड साइट रहेगा जब तक डिमांड कम नहीं होगा तब तक प्राब्लेम को पूरी तरह पकड में लाना मुक्किल होगा तो डिमांड कम करने के लिए कई तरह कि उसमें पहल की जाएगो और छोटे से स्कूल टाइम से लेके बच्चों का से लेके ट्रेनिंग, कांसलर्स की ट्रेनिंग, डिएडिक्शन सेंटर्स बेटर हो, और स्टिग्मा नहीं हो, बहुत लोग नहीं बताते हैं, यह भी एग्जामिन करेंगे कि इन पेशेंट की जगा आउट पेशेंट ट्रीट्मेंट से अगर हो सके, डॉक्टर्स को इंवॉल्फ करना, और कुछ और ऑगनाईशन हैं जो साम ज्यादा प्रियोरिटी दे के करना होगा, शायद प्रदेश के क्राइंग के हिसाब से सबसे बड़ा इशू है इसमें तीनों ही चीज है, आपको डिमांड, सप्लाई में के लिए एंफोर्समेंट करना, बेसिकली केस करना, पकड़ना और तीसरा ट्रीट्मेंट, यह तीनों मिलके ही चलेगा और यह तीनों उतने ही इंपॉर्टेंट है, यह कि ट्रीट्मेंट भी इंपॉर्टेंट है, ताकि वह वापिस नहीं है और इसके अलावा, एक और पॉइंट में प्लेक्स इशू है, ठीक है न, एक तो है रोड का साइस, ठीक है, कई जगह बढ़ाए नहीं जा सकते हैं, शमला बे आप कैसे बढ़ाएंगे, बिल्डिंग तोड़के बढ़ाएंगे, कैसे बढ़ाएंगे और डिसिजन्स जो है, रोड इंजिनेरिंग हम पुलिसिंग इशू नहीं है, पी डेवलो डी या वो देखते हैं, और गाणियों के संख्या बढ़ेगी यह, क्योंकि प्रोस्पेरिटी बढ़ेगी तो गाणियां भी बढ़ेगी जहां तक पुलिसिंग का सवाल है, हमारे जो भी रिसोर्से है, मैन पावर, और हर चीज मैन पावर से नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर यहां पे चार लेन की जरूरत है और जगह भी नहीं है, तो दो लेन में आप मैन पावर बढ़ा के भी बहुत कुछ नहीं कर सकते हैं, प जरूर करेंगे, इस स्ट्राटीजी हो गए, ट्रीटमेंट और रिहाबिलिटेशन, और बाकी अब लो इस पे बरकरेंगे, हमारी फोर्स सारी जिगाते नात है, चाहे वो हमारे जो पुवेश्दवार हैं या कहीं से की हैं,